रमज़ान की पहली इफ्तारी में क्यों ना कुछ मीठा हो जाए और ऐसा यूनिक स्टाइल स्वीट जो आप कुछ दिनों तक स्टोर भी कर पाए। ये जो स्वीट की रेसिपी आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो बहुत ही इजी वे से बनके रेडी होती है और आप इसे पाँच से छः दिन के लिए स्टोर करके एंजॉय भी कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक कप all purpose flour, जिसे Maida भी कहा जाता है। ऐड कर देंगे वन फोर टी स्पून Salt. आप अपने टेस्ट के हिसाब से Salt कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ऐड कर लेंगे गरम किया हुआ तेल। हमने यहाँ पे करीबन वन टेबलस्पून oil का यूज़ किया है और oil को हमने पहले अच्छे से गरम कर लिया है। oil जैसे ही हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद हम इस all purpose flour को मिक्स कर लेंगे oil के साथ में। हमने यहाँ पे oil का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जब हम पापड़ी को बनाएंगे तो ये पापड़ी जो है वो क्रिस्पी बनेगी। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करते जाएंगे पानी। पानी हम यहाँ पे धीरे धीरे करके ऐड करेंगे और एक प्रॉपर डो बना के हमें यहाँ पे रेडी करना है। जैसे हम रोटी और पूरी के लिए डो बनाते हैं बस उसी तरीके से हम यहाँ पे एक नॉर्मल डो बना के रेडी करेंगे। तो धीरे धीरे इसमें पानी ऐड करते जाएंगे और डो को बनाते जाएंगे। लीजिए, हमने यहाँ पे डो बना के रेडी कर लिया है। डो को हमने यहाँ पे हल्का सा सॉफ्ट रखा है क्योंकि हम इसे रखेंगे कुछ देर के लिए रेस्ट पोजीशन में। दस मिनट के लिए हम इसे रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। उससे जो है all purpose flour अच्छे से सेट हो जाएगा। जब तक ये रेस्ट पोजीशन में है तब तक हम यहाँ पे बना के रेडी कर लेते हैं शुगर पाउडर। शुगर पाउडर बनाने के लिए हमने यहाँ पे ले लिया है वन फोर्थ कप शुगर और साथ ही में इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच हरी इलायची। इलायची को हमने यहाँ पे पिल करके ऐड किया है। शुगर को पीस के हमने यहाँ पे एक फाइन पाउडर बना दिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बाउल में। इस पाउडर का यूज़ हम करेंगे एंड में, तो इसे हम साइड में रख देते हैं और देख लेते हैं हमारे डो को जिसे हमने प्रिपेयर किया था। इस डो को हम यहाँ पे सात से आठ बार अच्छे से रब कर लेंगे और इसे एकदम फाइन डो बना लेंगे जैसा हम रोटी के लिए बनाते हैं। इस डो को अच्छे से गूंदने के बाद हम इसके ऊपर अप्लाई कर देंगे तीन से चार बूंद oil के और फिर एक बार इसे दो से तीन बार गूंद लेंगे। लीजिए, एकदम बढ़िया सा यहाँ पे हमारा सॉफ्ट डो बनके रेडी है। अब हम बना देंगे इनकी छोटी छोटी पूरियाँ। इस डो में से हम ले लेंगे थोड़ा सा पोर्शन और उसे हाथों की हेल्प से हम गोल बना लेंगे जैसे हम रोटी के लिए बनाते हैं सेम उसी तरीके से। बस याद रहे कि हमें यहाँ पे एक छोटा सा पोर्शन लेना है डो का और सबसे पहले हम इसे सूखे all purpose flour से कोट कर लेंगे और अब हम इसे रोटी रोलर की हेल्प से बेल लेंगे। हमें यहाँ पे इस पापड़ी का शेप पे ध्यान नहीं देना है, बस हमें इसकी थिकनेस पे ध्यान देना है। हम यहाँ पे बना रहे हैं पापड़ी, तो जो पापड़ी की थिकनेस होती है वो थोड़ी सी पतली होती है पूरी से। पूरी जो होती है वो बनती है सॉफ्ट और जो पापड़ी होती है वो बनती है क्रिस्पी। तो हमें यहाँ पे कम थिकनेस वाली पापड़ी को बेलना है। एकदम मीडियम थिकनेस आपको यहाँ पे रखनी है। हम यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं। और अब हम ले लेंगे एक बाउल और बाउल की हेल्प से हम यहाँ पे एकदम प्रॉपर राउंड शेप कट कर लेंगे।
साइड के जो एजेस है उसे हम निकाल देंगे और देखिए कितना बढ़िया राउंड शेप आ गया है पापड़ी का। ये जो पापड़ी हमने यहाँ पे बनाई है, नाइफ़ की हेल्प से हम इसके ऊपर लगा देंगे कुछ कट्स। ऊपर से थोड़ी सी स्पेस रख देंगे और नीचे से भी थोड़ी सी स्पेस हम यहाँ पे रख देंगे और सेंटर पे इसके कट्स लगाएंगे। वन बाय वन करके पूरी पापड़ी पे हम यहाँ पे सेम टाइप के कट लगा लेंगे। जी जी, जो पहली पापड़ी है वो बनके रेडी है। सेम तरीके से हम यहाँ पे बाकी के पापड़ी भी बना के रेडी करेंगे। पापड़ी को हमें अच्छे से बेल लेना है। उसके बाद हम एक बाउल की हेल्प से इसे कट कर लेंगे और नाइफ़ की हेल्प से इसे लंबे लंबे कट्स लगा लेंगे। पापड़ी की थिकनेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। बस इसी तरीके से सभी पापड़ियों को हमें यहाँ पे बनाना है और इसे हम फ्राई करेंगे। ऑयल को हमने यहाँ पे प्रीहीट कर लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे पापड़ी। स्पून की हेल्प से हम यहाँ पे पापड़ी को हल्का हल्का सा प्रेस करते जाएंगे ताकि जो पापड़ी है वो ऊपर से भी अच्छे से फ्राई हो जाए। ये जो पापड़ी है वो पूरी की तरह फूलेंगी नहीं क्योंकि हमने इसे बहुत ही ज़्यादा पतला बेला है और इस पे लगा दिए हमने बीच बीच में से कट, तो इसी वजह से ये जो पापड़ी है वो फूलेंगी नहीं। एक साइड से फ्राई होने के बाद हम इसे टर्न करके दूसरे साइड से भी फ्राई करेंगे। हमें इस पापड़ी को गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राई करना है, तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। लीजिए, परफेक्ट गोल्डन ब्राउन पापड़ी यहाँ पे बनके रेडी है। बस आप इसे इतना ही फ्राई कीजिएगा, इसे ज़्यादा फ्राई मत कीजिएगा, अदरवाइज़ इसका जो कलर है वो चेंज हो जाता है। अब ऐड कर देंगे दूसरी पापड़ी को फ्राई होने के लिए और इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राई करेंगे। जो पापड़ी हमने यहाँ पे फ्राई की है उसके ऊपर हम डस्ट कर देंगे शुगर पाउडर जो हमने बना के रेडी किया था। जब पापड़ी हल्की सी गर्म रहे तभी आप इस शुगर पाउडर को डस्ट कर दीजिएगा पापड़ी पे, ताकि शुगर को पापड़ी अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाए। फिर एक पापड़ी को हमने यहाँ पे फ्राई करके निकाल लिया है। अब हम इसके ऊपर जो शुगर पाउडर है उसे अच्छे से डस्ट कर देंगे। सेम तरीके से हमने यहाँ पे काफ़ी सारी पापड़ी बना के रेडी कर ली है। बहुत ही मज़ेदार sweet papdi बनती है ये। अगर आप इस पापड़ी को स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे पूरी तरीके से ठंडा होने दें, यानी कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे जैसे ही ये आ जाए उसके बाद आप किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर कर सकते हैं पाँच से छः दिन के लिए। सूखी पापड़ी तो आपने कई बार खाई होंगी, पर एक बार इस टाइप की sweet papdi बना के देखिए, बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में। ये जो पापड़ी है वो खाने में क्रंची और जूसी लगती है क्योंकि जो शुगर पाउडर है वो हल्का सा मेल्ट हो जाता है पापड़ी के साथ और उसका जूसीनेस जो है वो बढ़ जाता है। I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होंगी, तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you friends, good bye.